Students, welcome to our channel. तो आज हम करने वाले हैं Class 9 का chapter number 1 matter in our surroundings का पार्ट 3। बच्चे पार्ट 1 एंड पार्ट 2 हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है। हमारा मेजर पोर्शन जो है चैप्टर का वो कवर हो चुका है, सिर्फ एक स्मॉल पार्ट बचा हुआ है। तो पिछले कुछ वीडियोस में हमने पढ़ा था कि Matter क्या होता है, साथ ही साथ हमने डिफरेंट स्टेट्स ऑफ Matter के बारे में पढ़ा था। अब इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि कैसे हम Matter की स्टेट चेंज कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि कैसे हम Matter की स्टेट चेंज कर सकते हैं बाय चेंजिंग टेम्परेचर, और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि कैसे हम स्टेट को चेंज करेंगे बाय चेंजिंग प्रेशर। तो जरा स्टार्ट करते हैं। By changing pressure substances can be converted from gases to liquid to solids by changing pressure and lowering temperature. अब बच्चे इस लाइन का मतलब समझिए कि जब प्रेशर को इंक्रीज किया जाता है तब जो गैस है वो किस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी, लिक्विड स्टेट में। और लिक्विड जो है जब उस पर भी प्रेशर अप्लाई किया जाता है तो वो किस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा, सॉलिड में। अब रीजन समझते हैं। हमने पढ़ा था कि जो गैसियस स्टेट में पार्टिकल्स हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है, मतलब वो पार्टिकल्स दूर दूर हैं, उनके बीच में काइनेटिक एनर्जी बहुत ज्यादा है। तो अगर मैं इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई करूंगी, साथ ही साथ अगर मैं इसके साथ इसका टेम्परेचर भी कम कर दूंगी, तो प्रेशर अप्लाई करने से और टेम्परेचर कम करने से इसकी काइनेटिक एनर्जी जो है वो कम हो जाएगी। काइनेटिक एनर्जी कम होने से इसकी मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स कम हो जाएगी। साथ ही साथ जब मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स कम हो जाएगी तो इसके बीच में बॉन्डिंग बननी शुरू हो जाएगी। अगर इसके बीच में बॉन्डिंग बननी शुरू हो गई, इसके बीच में जो काइनेटिक एनर्जी है वो कम हो गई, तो ये गैसियस स्टेट से किस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड स्टेट में। अब लिक्विड स्टेट के ऊपर जब हम प्रेशर अप्लाई करेंगे, साथ ही साथ अगर हम उसका टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे तो फिर से इसके बीच में बॉन्डिंग इंक्रीज होगी, और अगर इसके बीच में बॉन्डिंग इंक्रीज होगी, इसकी काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज होगी, तो ये किस स्टेट में कन्वर्ट किया जा सकता है, सॉलिड स्टेट में। अब इसकी कुछ एग्जाम्पल होती है, जैसे कि आप देखते हैं जो ड्राई आइस होती है, जो जैसे कि आप फायर एक्सटिंग्विशर में देखते हैं, हम उसको ओपन करते हैं तो एकदम से कुछ व्हाइट व्हाइट गिरता है, तो आखिरकार वो क्या होता है बच्चे, वो होता है solid form of carbon dioxide। हम उसे डालते हैं एट हाई प्रेशर। अब आप देखोगे सिलेंडर में बहुत ज्यादा प्रेशर है, हमने क्या किया होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बहुत हाई प्रेशर पे डाला हुआ होता है सिलेंडर में। अब वो जैसे ही हम उसका प्रेशर रिलीज करते हैं, क्या निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैसियस फॉर्म में। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं by changing temperature and by changing pressure matter can change its state. By changing temperature वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था। बाय चेंजिंग प्रेशर आपने समझ लिया।
अब इसके बाद एक और टर्म आती है काइनेटिक एनर्जी। तो बच्चे काइनेटिक एनर्जी हमने इतनी बार पढ़ी, गैसेस में, सॉलिड्स में, लिक्विड्स में। हमने पढ़ा कि जो गैसेस है उसकी बहुत ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है और जो लिक्विड्स है उसकी गैसेस से कम होती है। और अगर मैं बात करूँ सॉलिड्स की तो सॉलिड्स में सबसे कम काइनेटिक एनर्जी होती है। तो आखिरकार काइनेटिक एनर्जी का मतलब क्या होता है? तो देखिए, it is the energy possessed by particles due to its motion. मतलब वो एनर्जी जो पार्टिकल्स के अंदर होती है उसके मोशन की वजह से, मतलब उसके मूवमेंट की वजह से। तो जहां पे भी मूवमेंट होगी, जहां पे सबसे ज्यादा मूवमेंट वहां पे सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी, और जहां पे सबसे कम मूवमेंट वहां पे सबसे कम काइनेटिक एनर्जी। इसके बाद बच्चे एक छोटी सी कैलकुलेशन है जो अगर आपको कभी आ गई तो आपको आनी चाहिए, that is Kelvin is equal to 273 plus degree Celsius. अब आपको पता है temperature, the degree of hotness और कोल्डनेस ऑफ अ सब्सटेंस होता है हमारा टेम्परेचर। अब टेम्परेचर को हम तीन तरीके से मेजर कर सकते हैं, degree Celsius, Kelvin and degree Fahrenheit. तो अगर मैं बात करूं केल्विन की, केल्विन जो है उसकी एसआई यूनिट है, तो Kelvin is equal to 273 plus degree Celsius. कि अगर हमें टेम्परेचर गिवन है डिग्री सेल्सियस में तो हम उसको केल्विन में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको ऐड कर देंगे 273 के साथ। इसी तरह अगर डिग्री सेल्सियस निकालना है तो केल्विन में से 273 माइनस करने पे हमारा डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर आ जाएगा। इसके बाद आता है Fahrenheit. Degree Fahrenheit is equal to 9/5 degree Celsius plus 32। आपको ये कुछ न्यूमेरिकल्स या कुछ कैलकुलेशंस लर्न करने होंगे। इसको लर्न करने के बाद आपको अगर टेम्परेचर किसी भी यूनिट में गिवन होगा आप उसको दूसरी यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आप इसको एक बार नोट कर लीजिए। इसके बाद बच्चे आपके एनसीईआरटी में एक टेबल गिवन है जिसमें कुछ मेजरेबल क्वांटिटीज दी हुई हैं, साथ ही साथ उनकी एसआई यूनिट्स एंड उनके सिंबल्स के बारे में बताया हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं। First measurable quantity is length. Length means लंबाई, कि कोई चीज कितनी लंबी है। सपोज कीजिए ये एक वायर है, अगर मैंने आपको बोला उसकी लेंथ कैलकुलेट करो, आप किस यूनिट में लिखोगे? आप लिख सकते हो 5 मीटर में। मीन्स जो मीटर है वो किसको कैलकुलेट करने की यूनिट है, लेंथ को, तो इसकी एसआई यूनिट हो गई मीटर। उसके बाद इसका सिंबल क्या होता है, एम। मैथ्स में आपने कितनी बार किया होगा, मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर, तो उसमें से जो एसआई मतलब जो इंटरनेशनली सर्टिफाइड यूनिट है वो है मीटर। इसके बाद आता है मास। मास मीन्स कोई चीज कितनी भारी है। मास को हम किस में कैलकुलेट कर सकते हैं, किलोग्राम में। आपने कई बार कैलकुलेट किया होगा कि मास जो है वो 5 kg है, 10 kg है, तो इसको हम किस में कैलकुलेट करते हैं, किलोग्राम, एंड उसका जो सिंबल है that is kg। इसके बाद जो थर्ड मेजरेबल क्वांटिटी आती है वो आती है हमारी वॉल्यूम। वॉल्यूम को हम क्यूबिक मीटर में, जो इसकी एसआई यूनिट है that is cubic metre, इसको हम कैसे लिखते हैं, मीटर, उसके ऊपर एक क्यूब लगा के, ठीक है। अब आप बोलोगे मैम वॉल्यूम को तो हम सेंटीमीटर क्यूब लीटर में भी कैलकुलेट करते हैं, बट मैं यहाँ सिर्फ आपको एसआई यूनिट्स बता रही हूँ कि कौन सी इंटरनेशनली सर्टिफाइड यूनिट है वो है इसकी क्यूबिक मीटर। उसके बाद बच्चे आता है आपका वेट। अच्छा, what is difference between mass and weight? आप बोलोगे मैम मास भी भार था, वेट भी भार है, बट बच्चे अगर मैं मास के साथ साथ फोर्स कैलकुलेट करूं, सपोज कीजिए अगर मैंने आपको बोला मास कैलकुलेट करो और वेट कैलकुलेट करो, आप कैसे कैलकुलेट करोगे? ये एक पेन है, अगर मैंने बोला आपको कि इसका मास कैलकुलेट करो, मास से आप मतलब है कि इसके अंदर कितने पार्टिकल्स हैं या उसका कितना भार है, हम सिर्फ वो बताएंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं वेट, तो वेट में क्या होगा, मास साथ साथ उसके ऊपर कितना ग्रेविटी की तरफ से फोर्स लग रहा है, कितना ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। तो वेट का मतलब होता है mg, wait का मतलब होता है mg। तो इसकी यूनिट जो होती है वो भी फोर्स की यूनिट होती है, that is Newton, और इसको सिंबल होता है N। उसके बाद बच्चे जो नेक्स्ट मेजरेबल क्वांटिटी आती है वो आती है हमारी डेंसिटी। डेंसिटी के बारे में हम ऑलरेडी लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं। Density is equal to kilogram per cubic metre. Density होती क्या है? Mass per unit volume. Mass की यूनिट थी किलोग्राम, वॉल्यूम की यूनिट थी मीटर क्यूब, तो किलोग्राम मीटर क्यूब। देखो पर मीटर क्यूब को -3 की तरह लिखा है ना हमने, क्योंकि जो चीज डिवाइड में होती है वो ऊपर जाके माइनस में हो जाती है, आपको पता होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट यूनिट है that is pressure, कि हम किसी भी चीज पे कितना प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं, कितना दबाव डाल रहे हैं। तो प्रेशर किसमें कैलकुलेट किया जाता है? पास्कल्स में, ठीक है। और ये यूनिट है PA। जो एटमॉस्फेयर का प्रेशर है उसको हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर यूनिट में भी कैलकुलेट करते हैं, जो हमने मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में पढ़ा था। उसके बाद जो नेक्स्ट यूनिट आती है that is temperature. Temperature को हम बच्चे बहुत सारी यूनिट्स में कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन जो उसकी एसआई यूनिट है मैंने आपको अभी बताया था कि उसकी एसआई यूनिट होती है केल्विन और उसका सिंबल होता है K। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यूनिट्स थी, आपको उनकी एसआई यूनिट्स पता होनी चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट क्वांटिटीज थी जिनकी आपको एसआई यूनिट्स पता होनी चाहिए, साथ ही साथ आपको उनके सिंबल्स पता होने चाहिए। तो बच्चे हमारा chapter 1 matter in our surroundings खत्म हो चुका है। हमने इसमें कवर कर लिया मैटर क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है। तो ओरिजिनली 5 टाइप्स का होता है मैटर, बट दो जो मैटर है वो सिर्फ स्पेसिफिक कंडीशंस में मिलते हैं, इसीलिए हम अपने आसपास सिर्फ 3 स्टेट्स ऑफ मैटर देखते हैं, that is solid, liquid and gas. फिर हमने प्रॉपर्टीज पढ़ी थी कि सॉलिड की क्या प्रॉपर्टीज होती है, लिक्विड की क्या प्रॉपर्टीज होती है और गैस की क्या प्रॉपर्टीज होती है। उसके बाद फिर हमने पढ़ा था कि कैसे हम मैटर को एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज कर सकते हैं। फर्स्ट हमने पढ़ा था बाय चेंजिंग टेम्परेचर, कि कैसे टेम्परेचर के चेंज होने से मैटर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज होता है। उसके बाद हमने पढ़ा था कि कैसे प्रेशर के चेंज होने से मैटर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज होता है। उसके बाद हमने अब पढ़ा काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, टेम्परेचर क्या होता है और कुछ मेजरेबल क्वांटिटीज। तो हमारा चैप्टर 1 खत्म हो चुका है। इसके बाद हम इसके in text question and exercises start करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please do like and subscribe this channel. और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में अपना डाउट लिख लीजिए, सो that हम आपको as early as possible reply कर सकें। तो thank you for watching, see you next time, bye.